नमस्कार मैं डॉक्टर मुकेश जोशी आमरपाली इंस्टिट्यूट हल्दवानी से आज फिर आप लोगों के सामने एक नया टॉपिक लेकर के पस्तित हुआ हम जो डीवीमेस का एक और टॉपिक है डेटाबेस यूजर्स और अगर भेतर वे में कहें तो डीवीमेस यूजर्स होना चाहिए डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के यूजर्स क्योंकि जो डीवीमेस की यूजर्स हैं वो अल्मूस्ट डेटाबेस के ही यूजर्स है अब स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम य सबसे पहले और अगर हैं तो किस केटेगरी के डेताबेस UZERS हैं ? हम किस come को बिलॉंग करते हैं ? तो वही सारा discussion इस पूरे session के लिए रखा गया है कि 2 डेताबेसUZERS हैं या नहीं हैं तो हम किस के टेग्री के हैं ? इन जैनरल आप जैसे ही internet के उपर आते हैं सबसे पहला objective में तो आप database के user बन जाते हैं उसी समय से तो अब curiosity develop होती है कि हम जैसे ही internet के उपर आए हम कैसे database के user बने हमने कहा database को use किया knowingly और unknowingly हमने किस तरीके से database user को या किस तरीके से database के user बने जिसका एक छोटा सा example उधारन मैं आपको देता हूँ कि आपने suppose email id अपना बनाया और अपनी email services को आपने use करना शुरू किया तो भले ही आपने Gmail, Redev, Yahoo, whatever जिसको भी आपने use किया है इसको अगर आप use कर रहे हैं for email id purpose पर याद रखिए कि जैसे ही आप इस role पर आए हैं आप database की user बन गए हैं कैसे बन गए inbox के अंदर जो भी कुछ आपने देखा वो सब कुछ database में ही है और आप database को directly या indirectly किसी ना किसी तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं बट अब यहाँ पर concern आता है कि क्या मैं भी उसी तरीके का user हूँ जैसा जिसने वो inbox बनाया तो यहाँ पर हमको separation करना होगा क्योंकि मेरे में मैं एक अलग तरीके का user हूँ और जिसने उसको design किया वो एक different तरीके का user है तो दोनों में difference है उसी के लिए इस session को रखा गया है कि database user और DBMS user DBMS user मतलब कि जब आप database management system जो software आपके पास है जैसे Oracle, MS Access, MySQL यह सब DBMS है इनको जब आप इस्तिमाल करें तो भी आप database user है और जब आप email ID के through access कर रहे हैं तो भी आप database के ही user कहलाएगे तो दोनों में almost same ही चीजे cover करी जाएगे तो इसमें सबसे पहले start करें कि database users हमारे कहके topics आज के cover होंगे database user को कहीजेगा हमने इसमें actor करके भी note किया है और users on the scene दो तरीके के users हमारे पास आते हैं एक जो directly database का इस्तिमाल कर रहे हैं दूसरे जो database को directly use नहीं कर रहे हैं जो directly कर रहे हैं उसमें database administrator, database designer, end user और system analyst आता है जबकि user behind the scene, DBMS designers and implementers, two developers, operator and maintenance personal मतलब वो लोग जो database को बनाने के लिए या DBMS software में जो काम करने के लिए मतलब जिसने DBMS को component level पर ready किया है वो actors behind the scene है हम लोगों का जो focus area है इस session में वो actors और users on the scene है जो scene पे role play कर रहे है Now database administrator, who is database administrator? database administrator को करें सिंपल से में बात करें या सीधे सीधे कहें सबसे strongest position या सबसे strong person who is directly related to the database अगर मैं कहूं कि database x है इसमें सबसे important या सबसे एक तरीके से सबसे role play करने वाला person कौन है तो वो होगा database administrator अब उसके jobs क्या क्या होंगे? उसके सबसे पहला job होगा जो authorization control करेगा कि इस database को use कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है इसकी authority database administrator decide करेगा coordination करेगा, softwares और hardwares इस database को चलाने के लिए क्या-क्या requirements है, software और hardware की ये database administrator decide करेगा database administrator ये भी decide करेगा कि इस database में जो quality of content है इस database के अंदर जो चीज़ें आ रही है, उनकी quality कैसी है, वो किस तरीके का content है वो ठीक है या नहीं है, ये सारी चीज़ों की ensurety database administrator करेगा इसके बाद data को proper backup करना और उसकी recovery की जिम्यदारी database administrator की होगी तो एक तरीके से database administrator is a controller of the entire database इसके उपर कुछ भी नहीं है, ये सबसे strongest और prominent person है in a database दूसरी category हमारे पास आती है database designer की Now, who is the database designer? तो database designer में हम उन लोगों को जिकर करते हैं या उन लोगों के बारे में discuss करते हैं जो database बनाते हैं database administrator database बनाएगा नहीं, वो उसका controller होगा, वो administrator होगा, वो parental job करेगा मगर database designer जो database बनाएंगे, जो ER diagram हमने बनाया उस ER diagram को जो implement करेंगे machine में, एक तरीके से programmer type से ही मगर हम उसको exactly programmer नहीं कहेंगे, क्योंकि programmer programming language इसको ज़्यादा deal करता है मगर हाँ, somehow organization के अंदर maximum time database designer और programmer एक ही तरीके के लोगों होते हैं सीदे सीदे language बात करें तो दोनों एक ही तरीके के लोगों होते हैं क्योंकि designer का job almost programming part ही है तो database designer का सबसे पहला concern है, वो यह है कि वो यह identify करेगा कि क्या data store करा जाना है साथ ही साथ वो यह भी identify करेगा कि tables का structure कैसा होगा और उन tables में कौन-कौन सी data type लिये जाएंगे, उनकी क्या width रखी जाएगी, वो proper है या नहीं है यह सारे discussions database designer के level पे होगे सबसे important end user सारा database administrator या database designer जो भी कुछ कर रहे हैं, जो भी कुछ activity perform कर रहे हैं यह सब कुछ database या end user के लिए कर रहे हैं end user मतलब हमने वही सारी चीज़े design करी, सब कुछ बनाया, तो finally किस के लिए बनाया ताकि end user उसको use करे, क्योंकि कोई use कर रहा है तो ही सब की utility है, अगर वो उसका इस्तिमाल ही नहीं कर रहा है तो इसकी कोई utility नहीं है, तो end user हमारे पास एक तोड़ा सा enlargement area है end user में वो भी आएगा, जो email के दुरू database को access कर रहा है end user में एक bank का clerical department का person भी आएगा, clerk means जो भी वो भी database यूज़ कर रहा है, airline reservation वाला भी database का इस्तिमाल कर रहा है ठीक है न, और many more तो अब हमें यहाँ पर end user में category बनानी होगी कि हम किस category के users हैं और मैं खुशिश करूँगा कि आप इसके बाद अपने को खुद access करें, कि आप किस तरीके के user की category में आते हैं casual end user सबसे पहला term, casual end user उसके नाम सही लग रहा है कि जो occasionally database को access करते हैं मतलब ऐसे यहोग जनरली कहें कि मैंने आज mail बनाया और महिने में 15 दिन में या 2 महिने में 3 महिने में एक बार में उस mail ID को check करता हूँ तो मैं database तो इस्तिमाल कर रहा हूँ, मगर मैं किस category का user हूँ, मैं casual category का user हूँ क्यों कि मैं regularity में उसका user नहीं कर रहा हूँ, बस मैंने बना दिया रग दिया और timing मुझे time मिलता है तो मैं use करूँगा नहीं तो नहीं करूँगा यह तोड़ा सा advanced stage है, casual के उपर, नेव और parametric के अगर आपको example देखना हो तो railway reservation clerk या जो booking clerks होते हैं, या banking में जो clerks हैं, hotels में जो use कर रहे हैं, यह सब नेव और parametric category के user हैं ऐसा मैंने क्यों कहा, यह भी casual category में आते हैं, मगर किस level तक कि इनको भी database की internal working नहीं पता इनको भी नहीं पता कि internal database क्या है, कौन सा database है, को आप suppose किसी bank clerk के पाच चाहें और आप उससे पूछें कि आप कौन सा database use कर रहे हैं, उन्हें नहीं पता होगा आप railway reservation के clerk के पाच जब पूछें कौन सा database use कर रहे हैं, उससे नहीं पता होगा बट इसके बाद भी वो हर एक second में, या हर एक minute में, या हर एक घंटे में database का इस्तेमाल कर रहा है उसको पता नहीं है, मगर वो still he is using it, तो ऐसी category के user name और parametric जो database को frequently access कर रहे हैं, हर समय access कर रहे हैं, मगर उन्हें उसकी awareness नहीं है कि वो कौन सा database use कर रहे हैं, तो ऐसी category कहलाती है, name और parametric end users की इसके बाद दो और category है end user की, sophisticated और stand alone users, sophisticated में technocrats, engineers और CDC language में बात करूँग, मैं यह hacker कहता हूँ, यह scientist कहता हूँ जो की उस database के administrator नहीं है, बट उनको उस database के सारी working पता है, for example, teacher के level कर में बात करूँ, टीचर एक sophisticated end user हो सकता है, कैसे हो सकता है, क्योंकि उसको database के सारी working पता है, मगर वो उस database का originator नहीं है, अगर कोई मुझसे बात करें, तो मैं उसके process बताँग, यह inbox बना हुआ है, यह email idea है, यह database है, इसमें यह types use हो रहे है, तो I belong to the category of sophisticated, क्यों, क्योंकि मुझे उसकी working पता है, but मुझे जो नहीं पता, मैं उस data का administrator नहीं हूँ, मैं यह decide नहीं कर सकता, कि इस database को कौन use करेगा, कौन नहीं करेगा, तो sophisticated advanced stage के learners है, जिनको की पूरी awareness है, highly qualified, तो उनको हम sophisticated end user की category मे लाते हैं, इसके बाद एक और category हमारे पास stand alone users, stand alone users कौन से लोग होंगे, जो ready-made program बने बनाये packages है, उनका इस्तेमाल कर रहे हैं, यह भी unknowingly कर रहे हैं, मगर जैसे for example, income tax calculator देखिएगा, जितने भी income tax lawyers हैं, वो हर्स में database को use कर रहे हैं, मगर कैसे कर रहे हैं, predefined package के अंदर, भई उन्होंने salary भरी, उन्होंने deductions डाले, तो नीचे machine ने खुदी यह calculate करके दे दिया, विद्धा help of a database कि आपको कितना tax भरना पड़ेगा, उसने सारे rule database में थे, database आपका, जो आप content डालते गए, उस content को उसने database से match करा, और उसके basis पे एक content निकाल दिया, मगर वो किस के ले था, उस सिव उस lawyer के लिए, या उस income tax के वकील के लिए, तो ऐसे users, stand alone users कहलाते हैं, इसके बाद, फिर एक category है database user की, जो सबसे important है, system analyst और application programmer, ये actually में जो हम programmers की बात कर रहे है, high end programmers, वो लोगों का discussion है, इनका job क्या है, user requirements के बारे में discuss करना, ये somehow कई बार match कर जाते है, database designer स में इसलिए नहीं कहते हैं, क्योंकि इनका एक और question है, वो है system को analysis करना, ये वो लोग भी है, जो पूरे entire system का analysis करते हैं, ये वो लोग है, जो database के सांसे front end का भी पूरा knowledge रखते हैं, इसलिए, ऐसे users को एक separate category में रखा गया है, इनका job है, कि ये regular ये frequent way में end user की requirements को जानेंगे और उसके हिजाब से, नए database में क्या amendment होना चाहिए, database नया बनना चाहिए, या इसी database में के upgradation करा जाए, ये सारी चीज़ें discuss करते हैं, workers behind the scene, ये वो लोग हैं, जो हमको database में नहीं दिखाए देते, for example, worker behind the scene अगर मुझे जानना हो, तो मैं उन लोगों का discussion कर सकता हूँ, ज जिन लोगों ने MySQL का software बनाया, जिन लोगों ने access या Microsoft की पूरी coding करी, कि जिससे वो software आपके पास आया, और आप उसे use कर पा रहें, तो ऐसे users worker behind the scene की category में आते हैं, इसी के सांथ मैं धन्नेवाद चाहूँगा, thank you.